नमस्कार दोस्तों, एस एन ELECTRICAL ACADEMY के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, हम nimi assignment का इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी का सेकेंड ईयर का फोर्थ semester सॉल्यूशन कर रहे थे, जिसमें हम अब तक टोटल 180 क्वेश्चनों को फोर्थ semester में सॉल्यूशन किया हुआ है। ये हमारा 15 नंबर पार्ट होगा, जिसमें हम इस वीडियो में 181 नंबर से क्वेश्चनों को हल करेंगे। और दोस्तों, ये वीडियो उन स्टूडेंट के लिए इम्पोर्टेंट होगी जो स्टूडेंट आईटीआई कर रहे हैं और वे सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं और उनको सीबीटी एग्ज़ाम देना है, तो वो स्टूडेंट के लिए ये वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट होगी। साथ ही साथ कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट के लिए भी ये वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट होगी, क्योंकि कंपटीशन एग्ज़ाम में भी इस असाइनमेंट से क्वेश्चन आते हैं। तो आइए दोस्तों, क्वेश्चन को हम देखते हैं। 181 नंबर जो क्वेश्चन है ये कह रहा है कि पन बिजली स्टेशन में पेन स्टॉक का कार्य क्या होता है, अर्थात what is the function of penstock in hydro power station. Hydro power plant में पेन स्टॉक का कार्य क्या होता है। पेन स्टॉक जो होता है, जैसे ये टैंक हो गया, रिजर्वायर हो गया, बांध, बांध यहाँ बना दिया गया, और इस बांध से जो पानी टरबाइन तक पहुँचता है तो उस पानी को ले जाने का काम जो होता है वो पेन स्टॉक का होता है। अर्थात पेन स्टॉक का काम हुआ बांध से, डैम से या टैंक से पानी को टरबाइन तक पहुँचाने वाली पाइप को ही हम पेन स्टॉक कहते हैं। ऑप्शन जो ए है बांध तक पानी पहुंचाना, नहीं। बी जो ऑप्शन है टरबाइन तक पानी पहुंचाना, कहाँ से, डैम से या जहाँ पे हमने पानी स्टोर किया हुआ है वहाँ से, यानी ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ इक्यासी नंबर, एक सौ इक्यासी सॉरी हो गया, एक सौ बयासी नंबर, ये एक सौ बयासी नंबर क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि स्टीम पावर स्टेशन में बॉयलर का उद्देश्य क्या होता है। स्टीम यानी थर्मल पावर स्टेशन, इसमें बॉयलर का कार्य क्या होता है। तो बॉयलर का जो कार्य होता है वह पानी को भाप में बदलने का काम करता है। ऑप्शन जो ए है भाप को अधिक गर्म करता है, नहीं, इसके पास पानी पहुंचता है, पानी को ये स्टीम बनाता है, भाप बनाता है।
गर्मी, पानी और हवा को देता है, नहीं। डी जो ऑप्शन है, बी जो ऑप्शन है, सॉरी सी, पानी को भाप में बदलता है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ तिरासी नंबर, इसमें कह रहा है कि किस प्रकार की बिजली संयंत्र अधिक कुशल होता है। मतलब इसको इंग्लिश साइड में आप पढ़िए तो अच्छा समझ में आपको आएगा, बेस्ट समझ में आएगा। Which type of power plant in more efficient, मतलब ऐसा प्लांट जिसकी इफिशियंसी जो होती है वो मैक्सिमम होती है, तो वो जो होता है वह हाइड्रो पावर प्लांट होता है। हाइड्रो पावर प्लांट की efficiency thermal power plant, diesel power plant, nuclear power plant, इन सबसे मैक्सिमम होती है। मोर एक इफिशियंस जो होता है हाइड्रो पावर प्लांट होगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ पचासी चौरासी नंबर, एक सौ चौरासी नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि परमाणु रिएक्टर में नियंत्रक छड़ के रूप में किस सामग्री का उपयोग किया जाता है, अर्थात which material is used as control rod in a nuclear reactor, मतलब न्यूक्लियर पावर प्लांट में कंट्रोलिंग रॉड के रूप में किस मटेरियल की रॉड का उपयोग किया जाता है, तो वो कैंडेमियम होती है। थोरियम जो होता है, यूरेनियम होता है, ये ईंधन के लिए न्यूक्लियर पावर प्लांट में उपयोग किए जाते हैं। टंगस्टन तो ये चालक में आ जाएगा। D option sorry C option पे दिया हुआ है कैंडमियम, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, कैंडमियम। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है एक सौ पचासी नंबर, एक सौ पचासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि गैर परंपरागत बिजली उत्पादन कौन सा है। जो बिजली का प्रोडक्शन या थी एनर्जी के जो स्रोत होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है परंपरागत और एक होता है गैर परंपरागत। जो परंपरागत होते हैं वो कौन-कौन से इसके अंतर्गत आएंगे, तो इसमें आएगा steam power plant, hydro power plant, nuclear power plant और डीजल पावर प्लांट। लेकिन गैर में कौन से आएंगे, तो गैर में आएगा सोलर प्लांट, विंड एनर्जी, गोबर गैस, जियोथर्मल, ये गैर में आते हैं। यहाँ पूछा है कि गैर परंपरागत बिजली का उत्पादन किसके द्वारा होता है, तो पहला जो है डीजल, डीजल वाला तो गैर में, सॉरी परंपरागत में आएगा, तो ये नहीं होगा। परमाणु ये भी परंपरागत में, ये भी नहीं होगा। गैर परंपरागत में पन बिजली, विंड पावर आएगा, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ छियासी नंबर, इसमें कह रहा है कि जैव द्रव्यमान का अवशोषण कौन करता है, अर्थात रिड्यूस ऑफ बायोमास। तो ये जो होता है स्लरी होता है, यानी घोल होता है, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है स्लरी, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ सत्तासी नंबर, इसमें कह रहा है कि बायोगैस का मुख्य घटक कौन होता है। बायोगैस का मुख्य घटक जो होता है वो मीथेन होता है। ऑप्शन जो सी में दिया हुआ है मीथेन, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा मीथेन। और मीथेन का जो सूत्र होता है सी एच फोर होता है, याद रखिएगा, ये मीथेन का फॉर्मूला हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन 87 नंबर, 87 क्वेश्चन कह रहा है सौर पैनल में बिजली का उत्पादन कैसे किया जाता है। सोलर प्लेट होती है, इसमें जो है सेमीकंडक्टर सिलिकॉन की लेयर रहती है, इस पर जब सूर्य की रोशनी पड़ती है, अर्थात जब सूर्य की रोशनी इस पे पड़ती है तो इसी को हम कहते हैं फोटोवोल्टाइक सेल, और इस पर टकराती है तो इसी प्रकाश एनर्जी हीट एनर्जी को विद्युत ऊर्जा में वो बदलता है सोलर प्लेट। ऑप्शन जो ए है जब धूप कांच पर टकराता है, नहीं। बी जो होगा जब सूर्य की रोशनी निकट प्लेट पर टकराती है, ये भी नहीं होगा। सी जो है जब सूर्य की रोशनी मैग्नीज, मैग्नीज नहीं होगा, सिलिकॉन होगा। जब सूरज की रोशनी फोटोवोल्टाइक सेल पर टकराती है तो उसी को हम सोलर पैनल कहते हैं, इसीलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ नवासी नंबर, एक सौ नवासी नंबर जो क्वेश्चन है ये कह रहा है कि स्टीम शक्ति संयंत्रों में एयर प्री हीटर का कार्य क्या होता है। एयर प्री हीटर का यूज पूछ रहा है थर्मल पावर स्टेशन में। तो थर्मल पावर स्टेशन में एयर प्री हीटर का काम जो होता है वह फ्लू गैस को, फ्लू गैसें जो होती है वो हीट होती है, गर्म होती है, उनको निकालने का काम करता है। और जो इनपुट एयर होती है मतलब ठंडी एयर होती है उसको गर्म करने का काम होता है एयर प्रीहीटर का। ऑप्शन जो ए है वो आपूर्ति जल को गर्म करता है, नहीं। इकोनोमाइजर को गर्म हवा आपूर्ति करता है, ये भी नहीं होगा। सी जो है सुपर हीटर को गर्म हवा की आपूर्ति करता है, ये भी नहीं होगा। डी जो है फ्लू गैस से गर्मी निकालता है और आगत, आगत का मतलब इनपुट वायु को गर्म करता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 190 नंबर, और ये आज का अंतिम क्वेश्चन होगा। 190 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि परमाणु संयंत्र का मुख्य नुकसान क्या है, अर्थात disadvantage of nuclear power plant. तो इसमें जो होता है, इसमें इसके ईंधन यूज होने के बाद जो कचरा होता है उसको निपटाने का ही एक नुकसान होता है। जैसे ऑप्शन जो ए है कचरे का निपटाना, यही इसका एक मुख्य नुकसान है न्यूक्लियर पावर प्लांट का, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि ये सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। फिर भी किसी क्वेश्चन पे आपको डाउट हो जाता है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई ज़रूर आपको देंगे। और साथ ही साथ आपसे हम निवेदन करते हैं कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, और यदि आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।